आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल दिया है कि द्विध्रुव आघूर्ण से क्या तात्पर्य है? किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए, ठीक है? तो सबसे पहले द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा होती है हमारी। अगर कोई द्विध्रुव द्विध्रुव की परिभाषा हो जाएगी आघूर्ण की, इसको पी से दिखाते हैं क्यू इंटू टू एल, मतलब आवेश, द्विध्रुव का जो आवेश है और उनके बीच की दूरी के गुणनफल को हम लोग द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं, ठीक है। इसकी दिशा जो है माइनस की आवेश से प्लस की आवेश की ओर होती है, तो ये आपको दिशा दिखा रही है, ठीक है। और इन दोनों के गुणनफल को हम द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। अब इसके लिए हम व्यंजक प्राप्त करते हैं द्विध्रुव आघूर्ण पे निरक्षीय स्थिति में, ठीक है। ठीक है, तो इसके लिए मान लेते हैं हम लोग हमारा कोई द्विध्रुव है माइनस क्यू और प्लस की जो दोनों ए बी से मतलब एक दूसरे से टू एल दूरी पर है, वो इसका मध्य बिंदु है। तो मध्य बिंदु पे अगर हम एक रेखा खींचें तो इस रेखा पे जो कोई भी किसी भी बिंदु पर स्थित जो है बिंदु पी पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, ठीक है। इसे हम लोग निरक्षीय स्थित कहते हैं। इस जो लाइन पे कोई भी बिंदु होगा उस पे हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है उसे निरक्षीय स्थित कहते हैं, ठीक है। जो इस लाइन पे किसी भी बिंदु पे हम लोग विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकते हैं, वह बिंदु हमारा निरक्षीय स्थिति में कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ से मान लिया आर दूरी पर एक बिंदु पी है और ये दूरी एल है, तो आपका ए पी और बी पी क्या हो जाएंगे, अगर पाइथागोरस प्रमेय से ये हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक, और दोनों बराबर होंगे। ए पी बराबर क्या होगा, बी पी होगा, ठीक है, क्योंकि ये दूरी एल है, ये दूरी आर है, तो यहाँ से दोनों के केस में बराबर होंगे। अब अगर आप प्लस क्यू आवेश के कारण देखेंगे हमारा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो उसकी दिशा किधर होगी, हम जानते हैं कि ई की दिशा जो होती है वो धन आवेश से दूर की तरफ होती है उससे, तो ई वन मान लेते हैं इसको, तो ये आपका प्लस आवेश के कारण इधर होगी और माइनस क्यू आवेश के कारण उसकी तरफ होती है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो ये आपका माइनस क्यू आवेश की तरफ ई टू हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से ई वन ई टू का परिणामी निकाल लेंगे तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो ई आ जाएगा आपको, यहाँ से ई की मान मिल जाएगा हमें ई का, तो यानी कि ई जो होगा हमें, ई जो होगा E one plus E two, इन दोनों का जो है परिणामी जो है ये होगा आपका ई के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम देखें, ठीक, तो ई वन का मान क्या होगा, ई वन का मान अगर आप निकालें तो ई वन बराबर हम जानते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर होता है, या ई वन ये बराबर होगा एक बटा four pi epsilon naught into Q बटा बीच की दूरी क्या है आर स्क्वायर, तो आर है मतलब A P B P square, ठीक है, बी पी स्क्वायर, ठीक है। ये आपका क्या होगा, अगर इसकी दिशा देखें तो ये होगी बी से पी की ओर, ठीक है, तो बी पी की ओर, ठीक है। इसी तरह हम लोग क्या निकालेंगे, ई टू निकाल लेंगे, ठीक है। ई टू बराबर भी यही होगा one by four pi epsilon naught into Q बटा ए पी स्क्वायर, ये इसके बराबर होगा, बस दोनों की दिशाएं अलग अलग हैं, तो यह जाएगा आपका पी से ए की ओर, ठीक है, इसकी दिशा इधर होगी। तो अगर मान लें इन दोनों के बीच में हमारा ई के साथ ई वन का कोण अगर थीटा मान लें तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसके घटक निकाल लेंगे। ठीक है, तो घटक निकालते हैं तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, तो अगर हम इसको फिर से बनाएं तो ये बिंदु P है हमारा, E1 की दिशा किधर है, इधर है, ये आपकी E2 की दिशा और ये हमारी E की दिशा है। ठीक है, इन दोनों का परिणामी मान लिया, परिणामी से E1 जो है थीटा कोण बना रहा है, तो इसके घटक निकालेंगे तो इधर क्या आएगा हमारा E1 cos theta. इसी तरह आप E2 का निकालेंगे तो E2 का इधर component E2 sin theta आएगा और इस डायरेक्शन में आपका E2 cos theta आएगा। ठीक है, तो आप देखेंगे E1 sin theta और E2 sin theta दोनों बराबर, क्योंकि E1 E2 बराबर है, यहाँ पे देख रहे हैं इनके परिमाण बराबर है, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। तो और ये दोनों की दिशा E1 cos theta और E2 cos theta की दिशा बरा सेम है, तो ये जो है मिलके दोनों जुड़ जाएंगे और ये परिणामी क्षेत्र की तीव्रता दे देंगे। ठीक है, तो इसलिए बिंदु P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, E बराबर हो जाएगा आपका E1 cos theta, इनका परिमाण, plus E2 cos theta. ठीक है, E1 E2 बराबर है तो इसको आप लिख सकते हैं टू ई वन या two E two cos theta. ठीक है, तो यहाँ से E1 की वैल्यू पुट करेंगे आप तो E बराबर हो जाएगा, यहाँ लिख देता हूँ, E बराबर आपको हो जाएगा दो गुणे E1 का मान है एक बटा four pi epsilon zero into Q बटा ए पी स्क्वायर या बी पी स्क्वायर जो भी हो, आप उसको क्या हो जाएगा वो R square plus L square, ठीक है, इंटू कॉस थीटा। अब आप कॉस थीटा का मान यहाँ से देख लीजिए, कॉस थीटा क्या होगा, यहाँ से देखेंगे तो हम अगर अगर ये हमारा थीटा है तो ये भी थीटा होगा। ठीक है, तो कॉस थीटा क्या होगा, एल बटा हमारा कर्ण, तो एल बटा कॉस थीटा हो जाएगा एल बटा हमारा R square plus under root L square. ठीक है, चूंकि आप यहाँ पे लिखेंगे कॉस थीटा बराबर है एल बटा R square plus L square का अंडर रूट, ठीक है, या पावर एक बटा दो लिख लीजिए। ठीक है, यहाँ से कॉस थीटा का मान यहाँ हमें रख दीजिए तो यहाँ से आपको ई मिल जाएगा, परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर हो जाएगा दो बटा four pi epsilon zero into Q, ये हो जाएगा कॉस थीटा का मान भी यहाँ पर रख देंगे। तो यहाँ से आप देखिए तो इसको लिख सकते हैं, सॉरी ये एप्सिलॉन जीरो था, यहाँ से हो जाएगा एक बटा four pi epsilon zero into ये हो जाएगा आपका, ऊपर आप लिख सकते हैं इसको टू क्यू इंटू एल, और ये हो जाएगा आपका R square plus L square की पावर एक वन प्लस वो एक बटा दो कितना हो जाएगा, तीन बटा दो। ठीक, अब मैंने आपको बताया था यहाँ पे ऊपर कि P बराबर हमारा है Q into two L, ठीक है, ये बताया था द्विध्रुव आघूर्ण है, यहाँ पे बताया था। तो आप Q into two L को क्या लिख सकते हैं ऊपर, यहाँ पे इसको P लिखते हैं, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, तो ये जाएगा P बटा four pi epsilon zero into एक बटा, इसको लिख सकते हैं R square plus L square की घाते तीन बटा दो। ये आपके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण आ जाएगा हमारा जो हमसे पूछा था निरक्षीय स्थिति में, ठीक है। ये आपका ये सूत्र हो गया। अब यहाँ से आप एक चीज और लिख सकते हैं, यदि एल का मान बहुत कम हो आर से, ठीक है, मतलब हमारा द्विध्रुव बहुत पास पास हो, तो यहाँ पे क्या होगा, एल स्क्वायर और ज़्यादा कम हो जाएगा आर स्क्वायर से, मतलब आर स्क्वायर की तुलना में एल स्क्वायर बहुत छोटा हो जाएगा, तो एल स्क्वायर को हम लोग नगण्य मान लेंगे, इसको शून्य पुट कर देंगे। तो यहाँ से शून्य पुट करेंगे तो आपको जाएगा आर स्क्वायर की पावर तीन बटा दो, ठीक है, तो यानी कि आर क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ से आप ई तब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो आ जाएगी उसका मान आएगा एक बटा four pi epsilon zero into ये हो जाएगा पी बटा आर के घाते तीन, इतना न्यूटन पर कूलम इसका मात्रक होता है। तो ये दोनों सूत्र आपके निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र आ जाएंगे। अगर हमारा एल बहुत छोटा हो, मतलब द्विध्रुव बहुत पास पास हो, तो तब ये वाला सूत्र लगता है, दूसरा वाला। और अगर हमारा दूर हो, मतलब एल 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 का मान थोड़ा बड़ा हो, ठीक है, बहुत मतलब बहुत छोटा ना हो आर से, तब आपका ये पहला वाला सूत्र लगेगा, ठीक है। ये दोनों आपके निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र हो जाएंगे, ठीक।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।